हेलो एवरीबन वाट्स आप वेलकम बेक टू फ्रों माई व्यू मैं हुनिलू आज मैं आप सब के लिए कैसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि आप बड़ों को पसंद आएगी अगर बच्चों को बहुत पसंद आने माली है यह ने बनाया है केबेज वैजी पीजा अगर बच्चों को पत्ता गोभी की सबजी पसंद नहीं आती है तो आप उने यह रेसिपी से बना कर दें दे विल लाव इट सो स्टे टून वित मी लैट्स गेट स्टार्टेड इसके ल देना है ब्रेड मैंने वाइट ब्रेड लिया है लेखिन अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आम ब्राउन ब्रेड ले क्योंकि वो हेल्दी होता है इसलिए अब इस ब्रैट पर लगाना है पीजा सोस पीजा सोस आपको इसली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा आप किसी भी ब्रांट का ले सकते हैं पीजा सोस को ब्रैट पर अच्छे से फैला लें अब इस पर स्प्रेट करना है बहुत सारा चीज चीज को मैंने ग्रेटर की हल्प से ग्रेट कर लिया है एक देखिए धैर सारा चीज इस पर मैंने स्प्रेट कर दिया है क्योंकि पीजा में चीज से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अब इस चीज के उपर फिलाना है पत्ता गोभी की सब्जी जो आप घर में बनाते हैं जैसे ही सब्जी को बनानी है मैंने यहां पर पत्ता गोभी और इसमें थोड़े से मटर भी एट कें इसकी सब्जी बनाई है जो मैं इसके उपर अब स्प्रेट कर रही हूं इस पर थोड़ा से मैं चीली फ्लेक्स टाल रहे हूं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे इसकी बड़ा कर सकते हैं यह हमारा एक पीजा राइडी हो चुका है अब मैं सेम प्रोसेस से दूसरा पीजा भी बनाने चाहरी हूं आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कीजिए यह बार-बार मुझे बताना परता है क्योंकि आप देख तो लेते हैं वीडियो लेकि लाइक करना भूल जाते हैं तो प्लीज गाइस लाइक कीजिए यह हमारे दोनों पीजा रेडी है तो अब इने बैक कर लेते हैं उसके लिए हमें एक पैन लेना है और उसके अंदर पीजा को इसके अंदर रख देती हूं पीजा को मीडियम फ्लैम पर ही पकाना है तो आप यह ध्यान रखें कि आप फ्लैम को मीडियम ही रखें अब इसको पांच मिनिट के लिए ढख कर पकाना है तो मैंने यहाँ पर इसकी लीट लगा दी है और देखिए इसके अंदर यह चीज मेल्ट हो रहा है और पांच से साथ मिनिट के अंदर इसको ढख कर पकाना ही देखिए बहुत अच्छे से पक चुके हैं केबेज वेजी पीजा रेडी हैं आप इन्हें गर्मा गर्म बच्चों को सर्व करें और बच्चे बहुत ही खुश होने वाले हैं